दोस्तों, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटे के बटन को दबाएं मेरा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त लकी गुजराल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल LuckyPayal Gujaral। तो दोस्तों, आज एक एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ पचास क्वेश्चनों का ये पेपर लेके आया हूँ। उम्मीद करता हूँ कि पहले वाले जैसे वीडियो आपको पसंद आए, ये भी आपको ज़रूर पसंद आएगा और आपके लेवल का ही ये पेपर है। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो दोस्तों चलिए करते हैं हल। आज एक बार फिर वही पचास प्रश्न आप और मैं दोनों मिलकर के। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। नाट्य शास्त्र में कुतुब के कितने प्रकार उल्लेखित हैं? नाट्य शास्त्र में कुतुब के कितने प्रकार उल्लेखित हैं? पहला है दो, दो प्रकार, दूसरा है तीन प्रकार, तीसरा है चार प्रकार और चौथा है पांच प्रकार। तो दोस्तों, आपने प्रश्न देख ही लिया होगा और आपने आंसर भी सोच लिया होगा। तो चलिए देखते हैं आपका आंसर सही है कि नहीं। तो इसका सही आंसर दोस्तों इन दो नंबर का होगा, तीन प्रकार। कुतुब के कितने प्रकार बताए हैं? तीन। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस काल में वाद्यवृंद को नौबत के नाम से जाना जाता था? किस काल में वाद्यवृंद को नौबत के नाम से जाना जाता था? बताइए दोस्तों। तो आपने इसका सही आंसर देखते हैं, इन चार ऑप्शंस में से ढूंढना है। पहला है गुप्त काल, दूसरा वैदिक काल, तीसरा रामायण काल और चौथा है मुगल काल। तो दोस्तों, आपने चारों ऑप्शन देख लिए होंगे और चारों ऑप्शनों में से सही आंसर भी आपने चुन लिया होगा। तो चलिए देखते हैं आप सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर दोस्तों चौथा है मुगल काल। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, नौबत, नौबत जैसे कि नाम से ही परिचित है, नाम से ही लग रहा है, इसके अंदर नौ प्रकार के वाद्य यंत्र होते थे। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि नौबत के अंदर कितने प्रकार के वाद्य यंत्र होते थे। तो दोस्तों आपको ध्यान होना चाहिए नौबत के अंदर नौ प्रकार के वाद्य यंत्र होते थे। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। निम्नांकित में से बिना सारिका वाला वाद्य चुनिए। इनमें से जो नीचे ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से बिना सारिका वाला वाद्य यंत्र हमें देखना है। तो पहला जो ऑप्शन है वो है सरस्वती वीणा, दूसरा है सुरबहार, तीसरा है इसराज और चौथा है गोटुवाद्यम। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा, एक बार फिर से देख लीजिए। पहला है सरस्वती वीणा, दूसरा है सुरबहार, तीसरा है इसराज और चौथा है गोटुवाद्यम। तो दोस्तों आपने सही आंसर ढूंढ लिया होगा। चलिए एक बार सही आंसर देखते हैं। तो इसका सही आंसर होगा गोटुवाद्यम। और दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न। पंजाब घराने की नींव किसने रखी? कल भी एक प्रश्न इसी से रिलेटेड आया था दोस्तों। अब आप देख लीजिए कि एक ही पेपर में मतलब डेढ़ सौ क्वेश्चंस के अंदर आपको दूसरी या तीसरी बार इससे संबंधित प्रश्न आया है। कल आया था कि जाकिर हुसैन खान साहब का घरा घराना कौन सा है। आज आया है कि पंजाब घराने की नींव किसने रखी। तो चार ऑप्शन में से देखते हैं कौन सा सही है। पहला है उस्ताद फ़कीर बख्श, दूसरा है उस्ताद अल्लाह अल्लाह रखा, तीसरा है जोध सिंह पखावजी और चौथा है राम सहाय। तो दोस्तों आपने चारों ऑप्शन देख लिए हैं और आपने पहचान भी लिया होगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर दोस्तों पहला ही है उस्ताद उस्ताद फ़कीर बख्श। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। पखावज के दतिया घराने के घराने से संबंधित कलाकार हैं। पखावज के दतिया घराने से संबंधित कलाकार हैं। पहला है करामत हुसैन, दूसरा मुश्ताक अली, तीसरा श्री कुदव सिंह और चौथा है नाना पात से नाना पान से। दोस्तों दोस्तों आपने पहचान ही लिया होगा चार ऑप्शनों में से। तो देखिए चले देखते हैं कौन सा आंसर सही है। तो इसका तीसरा ऑप्शन ही सही है, कुदम सिंह। दतिया घराने संबंधित कलाकार कुदम सिंह जी हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कर्नाटक ताल व्यवस्था में लघु गुरु प्लुत के लिए प्रयुक्त चिन्ह है। कर्नाटक ताल व्यवस्था में लघु गुरु व प्लुत के लिए प्रयुक्त चिन्ह है। पहला है जिसमें अवग्रह या एस जैसा है। फिर जो हमारे उत्तरी संगीत में खाली का चिन्ह होता है जीरो, फिर है क्रॉस जिसको सम का चिन्ह होता है। दूसरे वाले में है एक, तीन और क्रॉस। तीसरे में है अर्धचंद्राकार, फिर एक और फिर एस। चौथा है एक, एस और तीन। तो दोस्तों आपने चार ऑप्शन देख लिए हैं और आंसर ही आपने पहचान लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा इसका चौथा, एक, एस और तीन। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। नाट्यशास्त्र में कितने भाव तथा रसों का उल्लेख किया है? नाट्यशास्त्र में कितने भाव तथा रसों का उल्लेख किया गया है? तो चार ऑप्शन देखते हैं। पहला है आठ भाव आठ रस, दूसरा है तैतीस भाव आठ रस, तीसरा है नौ भाव नौ रस, चौथा है चार भाव नौ रस। तो दोस्तों आपने चार ऑप्शन देख लिए हैं और आपने सही आंसर भी ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं सही आंसर क्या है इसका। तो इसका सही आंसर पहला ही है आठ भाव आठ रस। अगला प्रश्न है, निशंक नम, निशंक नम से जाने जाते हैं, जाने जाते थे। निशंक नम से जाने जाते थे। चार ऑप्शन है। पहला है मतंग, दूसरा है सारंगदेव, तीसरा नारद और चौथा है अहोबल। तो दोस्तों आपने पहचान लिया होगा सही आंसर चारों ऑप्शनों में से। तो देखते हैं कौन सा सही है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अहोबल। अहोबल को निशंक नम से निशंक, दोस्तों क्षमा करें ये शायद मिसप्रिंट है, निशंक नाम से जाने जाते थे, ये नम की जगह नाम होगा दोस्तों। तो निशंक नाम से कौन जाने जाते थे? अहोबल। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, the philosophy of fine arts, the philosophy of fine arts किसने लिखी? पहला ऑप्शन है हीगले, दूसरा डेकार्ट, तीसरा प्लेटो और चौथा है रामरंजन। तो दोस्तों आपने चारों ऑप्शन देख लिए हैं और आप पहचान भी गए होंगे इसका सही आंसर। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है।
तो इसका सही आंसर दोस्तों पहला ही है, हीगले। हीगले ने the philosophy of fine art लिखी है। अगला प्रश्न है, क्रोचे के अनुसार सौंदर्य शास्त्र के लिए कौन सा तत्व महत्वपूर्ण है? क्रोचे के अनुसार सौंदर्य शास्त्र के लिए कौन सा तत्व महत्वपूर्ण है? पहला है विरक्ति, दूसरा है अभिव्यक्ति, तीसरा है प्रलेखन और चौथा है पुनर्वास। तो आप लोगों ने देख लिया होगा, सोच लिया होगा इसका सही आंसर। तो देखते हैं इसका सही आंसर क्या होता है। तो इसका सही आंसर दोस्तों दूसरा है अभिव्यक्ति। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्था स्थापत्य कला एक जमा हुआ संगीत है, यह कथन किसका है? स्थापत्य कला एक जमा हुआ संगीत है, यह किसका है? यह कथन किसने कहा? चार ऑप्शन है। पहला है रॉबिन्स, दूसरा जिमी कार्टर, तीसरा हीगले और चौथा है अब्राहम लिंकन। तो दोस्तों आपने सभी ऑप्शन देख लिए हैं, चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर हीगले होगा दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, 1916 में पंडित भातखंडे ने प्रथम संगीत सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया? 1916 में पंडित भातखंडे ने प्रथम संगीत सम्मेलन कहाँ आयोजित किया? इसका पहला ऑप्शन है लखनऊ में, दूसरा है बड़ौदा में, तीसरा है दिल्ली में या चौथा है इलाहाबाद में। तो आपने सही आंसर ढूंढ लिया होगा, तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर दूसरा है बड़ौदा में। अगला प्रश्न है दोस्तों, ठुमरी गायन में प्राय कौन सी ताल प्रयुक्त होती है? ठुमरी गायन में प्राय कौन सी ताल प्रयुक्त होती है? पहला है, पहला ऑप्शन है तिलवाड़ा, दूसरा है तीव्रा, तीसरा है धमार और चौथा है दीपचंदी। तो दोस्तों आपने चारों ऑप्शन देख लिए हैं और आप समझ लिए होंगे। देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा दीपचंदी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आविर्भाव एवं तिरोभाव दर्शाते हुए राग का पूर्ण रूप से प्रदर्शन करना कहलाता है। चार ऑप्शन इस प्रकार है। पहला है अक्षिप्तिका, दूसरा स्थायी, तीसरा आलापतिगान और चौथा है रूप का लाभ। तो दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि मैं ऑप्शन जल्दी बोल रहा हूँ और जल्दी ही आंसर बता रहा हूँ, तो आप सोचना चाहें तो वीडियो को पॉज करके भी आप आंसर को सोच सकते हैं और उसके बाद चेक कर सकते हैं कि आपने जो आंसर सोचा वो सही है या गलत।
तो दोस्तों आपने आंसर सही सोच लिया होगा। और दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है। मैं बस आपसे ही की रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर नए हैं चैनल पे तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे हर रोज़ का जो वीडियो मैं डाल रहा हूँ उसका आपको नोटिफिकेशन मिल सके बेल आइकन दबा करके। और अगर आप पहले से मेरा चैनल देख रहे हैं तो एक लाइक तो प्लीज़ बनता है। तो दोस्तों सही आंसर आपने ढूंढ लिया होगा, देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर तीसरा आलापती गान होगा। आविर्भाव एवं तिरोभाव दर्शाते हुए राग का पूर्ण रूप प्रदर्शन करने कहलाता है आलापती गान। क्या कहलाता है? आलापती गान। अगला प्रश्न है दोस्तों, संगीत रत्नाकर के अनुसार निबद्ध है, निबद्ध क्या है? पहला है ध्रुपद, धमार, ख्याल। तीसरा है, दूसरा है प्रबंध, वस्तु, रूपक। तीसरा है रागालाप, रूपकालाप, आलापती। चौथा है तेनक, आलापती, लय। तो दोस्तों आपने सही आंसर देख लिया होगा। तो चलिए ढूंढते हैं इसका सही आंसर। इसका सही आंसर होगा दूसरा प्रबंध, प्रबंध, वस्तु और रूपक। तो इसका कौन सा सही आंसर है? दूसरा वाला। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से सूत एवं मीड़ के मध्य अंतर दर्शाने हेतु कौन सा विकल्प सही है? सूत और मीड़ के बीच का जो अंतर दर्शाने के लिए इन नीचे दिए हुए ऑप्शंस में से कौन सा वाला सही है या इन विकल्प में से कौन सा विकल्प सही है? तो चलिए देखते हैं। पहला विकल्प है सितार एवं पखावज, दूसरा है तबला एवं पखावज, तीसरा है दिलरुबा एवं सारंगी, चौथा है सारंगी एवं सितार। तो आप लोगों ने सही आंसर ढूंढ लिया होगा दोस्तों। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर चौथा ही है, सारंगी एवं सितार। दोस्तों अगर किसी भी प्रश्न पे आपको डाउट है या आपको लगता है कि ये प्रश्न गलत है, इसका सही ऑप्शन, सही आंसर ये होना चाहिए, तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं। और दोस्तों मैं बार-बार आपसे यही कह रहा हूँ कि आप वीडियो देख रहे हैं लेकिन आप अपना स्कोर नहीं बता रहे हैं कि मेरा स्कोर कितना हो रहा है और मुझे किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हिंदुस्तानी संगीत में ग तथा म स्वर के बीच की दूरी क्या है?
हिंदुस्तानी संगीत में ग और मैं स्वर के मध्य के बीच की जो दूरी है वो क्या है? पहला है नौ बटा आठ, दूसरा ऑप्शन है विकल्प है दस बटा नौ, तीसरा विकल्प है चार बटा पाँच और चौथा विकल्प है सोलह बटा पंद्रह। तो दोस्तों आपने सही आंसर ढूंढ लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर चौथा होता है पंद्रह, सोलह बटा पंद्रह। दोस्तों अगला प्रश्न है, तबले के फर्रुखाबाद घराने की नींव किसने रखी है? तबले के फर्रुखाबाद घराने की नींव किसने रखी है? जो नीचे दिए विकल्पों में से हमें ढूंढना है। तो चलिए देखते हैं। पहला विकल्प जो है वो है मसीद खां, दूसरा है नन्हे खां, तीसरा है बक्खू खां, बस्सू खां और चौथा है हाजी विलायत अली। तो आपने चारों ऑप्शन देख लिए हैं, चारों विकल्प आपने देख लिए। अब चलिए ढूंढते हैं इनमें से सही विकल्प क्या है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा चौथा हाजी अली, हाजी विलायत अली। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, रेजिन अथवा विरोजा का प्रयोग किस वाद्य के लिए होता है? रेजिन अथवा बिरोजा का प्रयोग किस वाद्य के लिए होता है? चार विकल्प इस कृपा इस प्रकार से हैं। पहला है सितार, दूसरा है सरोद, तीसरा वायोलिन और चौथा है संतूर। तो दोस्तों आप लोगों ने ढूंढ लिया होगा सही विकल्प इसका, फिर भी देखते हैं कौन सा है। तो दोस्तों इसका सही विकल्प है वायलिन। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्न निम्नांकित में से मेजर कॉर्ड को चुनिए। इनमें से मेजर कॉर्ड को हमें ढूंढना है। तो पहला विकल्प जो है वो है सा ग प, दूसरा है सा ग प, तीसरा म ध सा और चौथा है म ध नी, जिसमें दोनों ध और नी कोमल है। पहला विकल्प जो है उसके अंदर सभी सभी शुद्ध स्वर हैं। दूसरा जो विकल्प है उसमें कोमल गंधार के साथ सा और प है। तीसरे विकल्प के अंदर म कोमल धैवत के साथ म और तार सप्तक का सा है और चौथे विकल्प में म तथा ध और नी कोमल है। तो आपने ढूंढ लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका सही विकल्प क्या है। तो इसका सही विकल्प होगा दोस्तों पहला ही सा ग प।
अगला प्रश्न है दोस्तों, कार्ड के तीनों स्वरों में परस्पर दो टोन की दूरी कहलाती है। कार्ड के तीनों स्वरों में परस्पर दो टोन की दूरी क्या कहलाती है या वो कौन सी कहलाती है? नीचे दिए विकल्प में से हमें तलाशना है। तो देखते हैं, पहला विकल्प है मेजर कार्ड, दूसरा है डोमिनेंट कार्ड, तीसरा है डिमिनिश्ड कार्ड और चौथा है आगमेंट आगमेंट कार्ड। तो दोस्तों आपने सभी विकल्प देख लिए हैं और आपने आंसर भी ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो दोस्तों इसका सही आंसर चौथा ही है, आगमेंट कार्ड्स। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सा शब्द पॉलीफोनिक रचना के लिए प्रयुक्त होता है? एक बार फिर देख लेते हैं, निम्नांकित में से कौन सा शब्द पॉलीफोनिक रचना के लिए प्रयुक्त होता है? पहला है होमोफोनिक, दूसरा अल्टोल अटोन अटोनलिटी, तीसरा है मेलोडी और चौथा है काउंटर पॉइंट। तो दोस्तों आपने सभी विकल्प देख लिए हैं, उम्मीद करता हूं कि आपने सही आंसर ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा चौथा, काउंटर पॉइंट। अगला प्रश्न दोस्तों, गजल गायन में कौन सी तालों का प्रयोग अधिक होता है या कौन सी तालों का प्रयोग होता है? तो चार विकल्प जो हैं वो इस प्रकार से हैं। पहला है दादरा एवं कहरवा, दूसरा है त्रिताल एवं पंजाबी, तीसरा है तीव्रा एवं चौताल, चौथा है झपताल और झूमरा। तो दोस्तों आपने सभी विकल्प देख लिए हैं, उन विकल्पों में से आपने सही आंसर भी ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा पहला ही, दादरा एवं कहरवा। अगला प्रश्न दोस्तों, कर्नाटक संगीत में पखावज के समान कौन सा वाद्य है? कर्नाटक संगीत में पखावज के जैसा या उसके समान उससे मिलता जुलता कौन सा वाद्य है? चार विकल्प इस प्रकार से हैं। पहला है नाद स्वरम, दूसरा है खोटू वाद्यम, तीसरा मृदंगम और चौथा है मुरसिंगम। तो दोस्तों आपने सभी विकल्प देख लिए, इसका सही आंसर ढूंढते हैं क्या है। तो दोस्तों इसका सही आंसर तीसरा है मृदंगम, वो पखावज के समान या उससे मिलता जुलता वाद्य है।
तो दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, संगीत शिक्षा के संदर्भ में हिसाब से आप क्या समझते हैं? संगीत शिक्षा के संदर्भ में हिसाब से आप क्या समझते हैं? संगीत शास्त्र का ज्ञान, दूसरा है रागांग का ज्ञान, तीसरा है आलाप एवं तानों का अभ्यास, चौथा है राग एवं तालों के शास्त्रीय नियम का ज्ञान। तो दोस्तों आपने सभी विकल्प देख लिए हैं और उम्मीद करता हूँ आपने सही आंसर भी ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर चौथा ही होगा दोस्तों, राग एवं तालों के शास्त्रीय नियम का ज्ञान। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, संगीत की घराना शिक्षण प्रणाली हेतु सही कथन है। कथन, गंडाबंद शागिर्द को ही शिक्षा मिलती थी। दूसरा है, शिक्षण के लिए सुनिश्चित पाठ्यक्रम था। तीसरा है, उस्ताद के घरेलू कार्य भी करने पड़ते थे। तो दोस्तों आपने सभी विकल्प देख लिए हैं। तो वैसे दोस्तों इसके जो आंसर है वो कोई भी आंसर तक हम नहीं पहुंच पा रहे हैं, पूर्णतः कोई भी आंसर हम नहीं है, लेकिन एक संभावित जो आंसर है मैं मतलब हंड्रेड परसेंट उसके लिए श्योर नहीं हूँ, मैं सौ प्रतिशत के लिए निश्चित नहीं हूँ कि ये सही है। संभावित एक सबसे ज़्यादा जो उचित मुझे लग रहा है वो इसका आंसर मैं बता रहा हूँ आपको दोस्तों। तो इसका सही जो उचित आंसर है वो इसका तीसरा विकल्प है दोस्तों। पहले आपने विकल्प देख लीजिए, पहला विकल्प दो सही है, दूसरा है दो व तीन सही है, तीसरा विकल्प जो है एक और तीन सही है, चौथा विकल्प है एक दो तीन तीनों सही है। तो दोस्तों मैंने बताया आपको कि मैं इसके लिए सौ प्रतिशत सही नहीं हूँ, लेकिन संभावित जो इसका आंसर है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, वो इसका सही आंसर होगा तीसरा, जिसके अंदर पहला और तीसरा, पहला और तीसरा विकल्प दिया है। गंडाबर शागिर्दों को शिक्षा, गंडाबर शागिर्दों को ही घराना पद्धति में शिक्षा मिलती थी। उस्ताद के घरेलू कार्य भी करने पड़ते थे, तो कभी-कभी जैसे घर पे ही रहते थे, क्योंकि घराना जो पद्धति थी वो या तो उन्हीं लोगों को सिखाया जाता था जो उनके परिवार के होते थे, परिवार के होते थे या किसी रिलेशन में होते थे, किसी संबंध में होते थे, नाना, बुआ, चाचा, ताऊ, जो उनका सामाजिक जो रिश्ता था उसी में से सिखाते थे। तो इसका भी ये तीसरा विकल्प भी इसका जहाँ तक है सही लगता है कि उस्ताद के घरेलू कार्य भी करने पड़ते थे, तो वो उनके घर पे ही रहते थे और जो घर का दैनिक कार्य होता था उसमें भी वो हाथ बटाते थे। जिस प्रकार से प्राचीन काल में गुरुकुल चलते थे और गुरुकुल में जैसे राजा का लड़का हो चाहे किसी मंत्री का या जनता में से कोई हो, सभी को समान रूप से कार्य करना होता था। और जो भी गुरुकुल के अंदर जो दैनिक दिनचर्या के अंदर जो कार्य होते थे, खाना बनाना हुआ, कपड़े धोना हुआ या झाड़ू लगाना, साफ सफाई, जो भी सभी कार्य सबको समान करने होते थे। वैसे ही घराना पद्धति में भी अगर शिष्य अगर उसके घर पे रहते हैं तो उनको भी सभी कार्य करने होते थे। तो जहाँ तक है ये इसका तीसरा विकल्प ही सही है। दोस्तों निश्चित तो मैं भी नहीं हूँ, हो सकता है कि ये गलत हो, लेकिन जहाँ तक है यही होना चाहिए। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। संबंध मिलाइए। जो प्रश्न है वह है संबंध मिलाइए। ए ए जो पहला विकल्प है संगीत, उसके सामने जो पहला उसका जो उसके सामने जो दिया है उसमें छेनी, हथौड़ा, पत्थर। दूसरा चित्रकला, उसके सामने शब्द, छंद, कलम। तीसरा मूर्तिकला, उसके सामने रंग, तूली का कैनवास। और चौथा है काव्यकला, उसके सामने लय, ताल, स्वर। तो दोस्तों इसका सही विकल्प देखते हैं। पहला ही विकल्प, जो पहला विकल्प है वो इस प्रकार से कि संगीत के साथ चौथा विकल्प आएगा और चित्रकला के साथ दूसरा विकल्प, दूसरा विकल्प आएगा इसमें छंद, दूसरा विकल्प जो है शब्द, छंद, कलम। और तीसरा जो है मूर्तिकला, उसके सामने तीसरा विकल्प है रंग, तुली का कैनवास। और चौथा विकल्प है उसमें पहला आएगा, चौथा विकल्प जो है काव्य कला, उसके साथ छेनी हथौड़ा। तो पहला विकल्प ये, दूसरा है पहला संगीत के साथ आएगा लय ताल स्वर, पहले के साथ चौथा है। फिर दूसरा जो है चित्रकला, चित्रकला के साथ इसमें तीसरा विकल्प दिया है रंग तुली का कैनवास, और दूसरे के साथ तीसरा विकल्प दिया है चित्रकला के साथ। तीसरा जो है मूर्तिकला, मूर्तिकला के साथ पहला दिया है छेनी हथौड़ा पत्थर। और जो इसका चौथा विकल्प है काव्यकला, उसके साथ दूसरा विकल्प दिया है शब्द छंद कलम। तो अगला और अगला विकल्प जो है वो दोस्तों है पहले ए के साथ दिया है चौथा लय ताल स्वर, दूसरे विकल्प के साथ दिया है तीसरा चित्रकला के साथ तीसरा दिया है रंग तुलिका कैनवास, और चौ तीसरा जो विकल्प है काव्यकला, काव्यकला के साथ दिया है शब्द छंद कलम, और चौथा विकल्प जो है वो दिया है उसके साथ पहला छेनी हथौड़ा, और अंतिम जो है वो दोस्तों वो है पहले के साथ चौथा विकल्प है, दूसरे के साथ दूसरा विकल्प है, तीसरे के साथ पहला विकल्प है और चौथे के साथ तीसरा विकल्प है। तो दोस्तों आपने सभी देख लिए हैं और ऐसे समझ पाना भी मुश्किल है। आप इसको पोज करके एक बार समझ करके ही इसका सही आंसर सही आंसर इसको अच्छे से समझ करके ही दें। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। आप लोगों ने सोच लिया होगा, देख लिया होगा, अच्छे से समझ लिया होगा। तो इसका सही आंसर देखते हैं दोस्तों। तो इसका सही आंसर दोस्तों दूसरा विकल्प है। पहले में चौथा विकल्प संगीत के साथ तो लय ताल स्वर ही होंगे, और दूसरा जो विकल्प है क्या है, चित्रकला। चित्रकला में तीसरा ऑप्शन दिया है। तो चित्रकला किस किन चीज़ों से काम में बनाई जाती है, चित्रकला के लिए क्या क्या चीज़ें या क्या क्या इंस्ट्रूमेंट्स, क्या क्या सामान चाहिए होता है, वो सामान इसके सामने दे रखा है, रंग, तूलिका और कैनवास। तो रंग, तूलिका, कैनवास होगा तभी चित्रकला बनेगी, या चित्र का निर्माण, चित्र बनाया जाएगा, या चित्रकला सार्थक होगी। और अगला जो विकल्प है तीसरा, तीसरा विकल्प के साथ पहला है। तो तीसरा विकल्प क्या है, मूर्तिकला। तो मूर्तिकला के साथ छेनी, हथौड़ा, पत्थर। भाई मूर्ति बनाएंगे, किसी पत्थर के अंदर मूर्ति बनाएंगे तो उसके लिए छेनी भी चाहिएगी, हथौड़ा भी चाहिएगा, और पत्थर के बिना तो मूर्ति बनेगी नहीं। तो मूर्ति के लिए पत्थर जरूरी है, फिर उसके बाद हथौड़ा और छेनी उसको तोड़ करके उसको आकार देने के लिए। और जो चौथा विकल्प जो है उसका है दूसरा, उसके सामने दूसरा दिया है। तो दूसरा क्या है, चौथा विकल्प क्या है, काव्यकला। काव्यकला है तो शब्द, कलम, छंद ये होंगे तभी तो काव्यकला होगी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा दूसरा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। हिंदुस्तानी संगीत में किस स्वर के बिना राग रचना नहीं हो सकती? हिंदुस्तानी संगीत में किस स्वर के बिना राग रचना नहीं हो सकती? तो जो चार विकल्प हैं वो इस प्रकार से, पहला है म, दूसरा है प, तीसरा है सा, चौथा है ग। तो दोस्तों आपने सही आंसर ढूंढ लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है।
तो इसका सही आंसर दोस्तों सा होगा, क्योंकि दोस्तों पहले भी आप लोगों ने मेरे वीडियोज में देखा होगा कि ऐसा मतलब हिंदुस्तानी भारतीय संगीत में या शास्त्रीय संगीत के अंदर कौन सा स्वर है जो कभी भी वर्जित नहीं होता है या उसको काम में नहीं लिया जाता है, ऐसा कोई स्वर, ऐसा कौन सा स्वर है? तो उसका सही आंसर था सा, क्योंकि सा एक आधार स्वर है, उसके बिना कोई भी राग का निर्माण नहीं हो सकता और उसके बिना हम कोई भी राग को गा नहीं सकते। तो इसका जो है कि इसके राग की रचना नहीं हो सकती, तो सेम सा ही प्रश्न है, थोड़ा सा इसमें हल्का सा घुमा दिया है। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखें, थोड़ा सा अगर अच्छे से ध्यान से देखेंगे तो इसका सही आंसर हो जाएगा। तो इसका सही आंसर है दोस्तों तीसरा सा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, थाट के विषय में कौन सा कथन सही है? ध्यान से देखिए दोस्तों, लिखा हुआ है थाट के विषय में कौन सा कथन सही है। पहला जो विकल्प है वो है एक सा एक थाट में सात स्वर से अधिक स्वर होते हैं। दूसरा जो विकल्प है वो है थाट के स्वर अवरोहात्मक होते हैं। तीसरा जो विकल्प है वो है थाट राग का जनक है। और चौथा है थाट में रंजकता होनी चाहिए। तो दोस्तों आपने सभी विकल्प देख लिए, चलिए सही आंसर भी ढूंढ लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर दोस्तों तीसरा ही होगा, थाट राग का जनक है। क्योंकि दोस्तों पहला जो विकल्प है एक थाट में सात स्वर से अधिक स्वर होते हैं, तो ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि सात ही स्वर होते हैं और सात स्वर ही एक थाट में प्रयुक्त किए जाते हैं। दूसरा है थाट के स्वर अवरोहात्मक होते हैं, नहीं, ये भी गलत है, क्योंकि थाट के स्वर हमेशा आरोहात्मक ही होते हैं, अवरोहात्मक कभी नहीं होते हैं। तीसरा जो है थाट राग का जनक है, बिल्कुल, क्योंकि थाट से ही रागों का निर्माण हुआ है, तो इसलिए यही विकल्प सही है। और चौथा जो थाट में रंजकता हो, होनी चाहिए, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि थाट में रंजकता होनी चाहिए, जबकि ये सब ये थाट में रंजकता नहीं, राग में रंजकता होनी चाहिए, ये होना चाहिए था। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा तीसरा, थाट राग का जनक है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सही क्रम बताइए, ध्वनि, नाद, श्रुति, स्वर, सप्तक। दोस्तों सही क्रम नीचे वाले चार विकल्पों में से बताना है। तो पहला विकल्प हमने देख लिया, पहला विकल्प है ध्वनि, नाद, श्रुति, स्वर, सप्तक। दूसरा है सप्तक, स्वर, ध्वनि, नाद, श्रुति, एक बार फिर से सप्तक, स्वर, ध्वनि, श्रुति और नाद। अगला जो विकल्प है वो है ध्वनि, सप्तक, नाद, स्वर और श्रुति। चौथा है स्वर, श्रुति, सप्तक, नाद, ध्वनि। तो दोस्तों आपने पहचान ही लिया होगा, तो इसका सही आंसर देखते हैं क्या है। तो दोस्तों इसका सही आंसर पहला ही है, ध्वनि नाद, क्योंकि जब साउंड होगा तभी नाद उत्पन्न होगा या नाद माना जाएगा। और श्रुति, नाद के बाद श्रुति का निर्माण होगा और श्रुति से स्वर होगा और स्वर से सप्तक बनेगा। सप्तक दूसरा जो विकल्प है वो तो हो ही नहीं सकता। सप्तक पहले कहाँ से आएगा? जब तक स्वर और ध्वनि नहीं होगी तो या नाद या श्रुति नहीं होगी तो सप्तक कहाँ से आएगा? तो सबसे पहला ये दूसरा विकल्प नहीं हो सकता। ध्वनि है लेकिन ध्वनि के जस्ट बाद सप्तक नहीं आ सकता। और जो चौथा विकल्प है वो है श्रुति, स्वर। स्वर पहले, जब तक ध्वनि और नाद और श्रुति नहीं होगी तब तक स्वर नहीं हो सकता। तो दोस्तों इसका सही आंसर पहला ही होगा। अगला देखते हैं दोस्तों, संगीत रत्नाकर में कितने अध्याय हैं? दोस्तों आपने पहले भी इसके बारे में प्रश्न पढ़ा था, मतलब मैंने पहले की वीडियो में भी ऐसा प्रश्न लिया है। एक बार देख लेते हैं इसको, इसका विकल्प देख लेते हैं चारों। पहला विकल्प है पाँच। संगीत रत्नाकर में कितने अध्याय हैं? पहला है पाँच, दूसरा है आठ, तीसरा है सात और चौथा है बारह। तो आप लोगों ने चारों विकल्प देख लिए और इसका सही आंसर भी ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर दोस्तों तीसरा विकल्प सही है, सात। मैंने पहले भी एक प्रश्न दिया था आपको कि सप्ताध्याय, सप्त मतलब सात अध्याय, सप्ताध्याय के नाम से कौन सा, शायद कल के वीडियो में ही था या पहले के, मुझे ठीक से याद नहीं है, लेकिन ऐसा एक प्रश्न आप लोगों के पास आया है कि सप्ताध्याय के नाम से कौन सा आ, मतलब कौन सा ग्रंथ जाना जाता है, सप्ताध्याय के नाम से कौन सा ग्रंथ जाना जाता है। तो उसका जो आंसर था वही था संगीत रत्नाकर। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा तीसरा ही, संगीत रत्नाकर, सात अध्याय। अगला प्रश्न दोस्तों, सितार के अंतिम दो तार कहलाते हैं। सितार के अंतिम के दो तार क्या कहलाते हैं? दोस्तों मेरे एक व्यूवर्स का मेरे पास फ़ोन भी आया था कि सर बताइए कि सितार के अंतिम दो तार क्या कहलाते हैं, या सितार के एक बार इसके चारों विकल्प देख लेते हैं, उसके बाद थोड़ा बात करते हैं इस पर। पहला है सन, मतलब एक बार प्रश्न को फिर से देखते हैं। सितार के अंतिम दो तार कहलाते हैं। पहला जो विकल्प है वो है जोड़ के तार, दूसरा बाज के तार, तीसरा है खरज के तार और चौथा है चिकारी का तार। तो दोस्तों आपने सही आंसर ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर। इसका सही आंसर चिकारी। तो दोस्तों ये प्रश्न उन्होंने मेरे से व्यूवर्स का जो प्रश्न था, उन्होंने मुझसे व्हाट्सएप पे मैसेज किया और पूछा कि सर चिकारी का तार क्या होते हैं।
तो मैंने उनको बताया था। और आप लोग भी देख लीजिए, चिकारी के मतलब सितार के अंतिम के जो दो तार होते हैं उनको चिकारी के तार कहलाते हैं या उनको चिकारी के तार कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, तंजोर वीणा में चिकारी के कितने तार होते हैं? तंजोर की जो वीणा है उसमें चिकारी के कितने तार होते हैं? पहला जो विकल्प है वो है पाँच, दूसरा है तीन, तीसरा है छः और चौथा है दो। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा, इसका सही सही आंसर ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर दोस्तों दूसरा ही है, तीन। चिकारी के उसमें तंजोर वीणा में तीन तार होते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, किस वीणा को गज द्वारा बजाया जाता है? दोस्तों ध्यान से, मतलब बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है आप लोगों के लिए। मुझे नहीं लगता कि जो मैंने तीन पिछले तीन वीडियो डाले हैं, दो वीडियो पहले और ये वाला, इनमें से आपको कहीं से ऐसा लगता हो कि थोड़ा सा स्टैंडर्ड अच्छा नहीं है। बहुत अच्छा है और ये प्रश्न आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकते हैं, क्योंकि आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, आप लोगों वैसे तो आप सब जानते होंगे कि RPSC FIRST GREAD के अंदर माइनस मार्किंग भी होती है, मतलब नकारात्मक प्रश्नों के, मतलब जो गलत प्रश्न होते हैं उनके नंबर काटे जाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, अगर एक भी प्रश्न गलत हो गया तो उसका कुछ हिस्सा आपके जो प्रश्न हल किए उनमें से भी काट लिया जाएगा। तो इसलिए जितना आपका सही हो उतना ही करें और कोशिश करें कि सब प्रश्न आप हल करके अच्छे से हल करें ध्यान से, इसलिए अच्छे से तैयारी करिए दोस्तों। तो ये प्रश्न देख रहे थे, किस वीणा को गज द्वारा बजाया जाता है? तो पहला है, पहला जो विकल्प है वो चित, चित्रा वीणा, दूसरा है रुद्र वीणा, तीसरा है कच्छपी वीणा और चौथा है पिनाकी वीणा। तो आपने दो दोस्तों चारों विकल्प देख लिए, इसका सही आंसर देखिए, देखते हैं क्या है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा चौथा, पिनाकी वीणा। अगला प्रश्न है दोस्तों, तबले की जोड़ी में दायां अंग बना होता है। तबले की जो जोड़ी होती है उसमें दो पार्ट होते हैं, एक दायां और एक बायां, जिसको कुछ लोग नर और नारी, डग्गा और तबला भी बोलते हैं। तो उनके अलग-अलग नाम हैं अपन। तो उसमें से पूछा गया कि जो दाएं हाथ से जो बजाया जाता है उसको क्या बोलते हैं, तो या उस वो किस चीज़ से बना होता है। तबले की जोड़ी में दायां अंग, दायां अंग भी बोलते हैं, दायां और बायां भी होता है। तो जो दायां जो होता है चांटी वाला, एक अगर आपको वैसे याद नहीं आ रहा, समझ में नहीं आ रहा, तो चांटी वाला छोटा जो तबला होता है, दो पार्टों में से एक बड़ा होता है एक छोटा होता है। जो छोटा वाला होता है चांटी, जिसपे टन की आवाज़ आती है, वो वो वाला किससे बना होता है? आप तो आप सभी समझ गए होंगे इतना सब बताने के बाद, फिर भी देखते हैं चार विकल्प। पहला होता है लोहे का, दूसरा तांबे का, तीसरा काष्ठ का और चौथा स्टील का। तो आपने चारों ऑप्शन देख लिए, तो देखिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर होगा काष्ठ का, मतलब लकड़ी का। अगला प्रश्न दोस्तों, सरोद में तरब के कितने तार होते हैं? सरोद में तबले के आ, सरोद में तरब के, क्षमा करें, सरोद में तरब के कितने तार होते हैं? पहला विकल्प है बारह, दूसरा है दस, तीसरा है आठ और चौथा है ग्यारह। तो आपने दोस्तों देख लिया होगा, समझ लिया होगा और जहाँ तक है सही विकल्प ढूंढ भी लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर है पहला ही बारह। सरोद में तरब के बारह तार होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, दो समान कंपन कंपनों दो समान कंपनों के तारों में से पहले तार को बजाने पर दूसरा तार स्वतः कंपित होता है। ध्वनि का यह गुण क्या कहलाता है? अनुनाद, विप्रति विवर्तन, दूसरा तीसरा है परावर्तन, चौथा है ध्वनि वेग। चारों विकल्प आपने देख ली हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर भी आपने ढूंढ लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होता है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों पहला ही अनुनाद। इसका आंसर दोस्तों पहला ही होगा अनुवाद। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कर्नाटक संगीत में घराना हेतु प्रयुक्त शब्द है। कर्नाटक संगीत में घराना, जैसे हिंदुस्तानी संगीत में या उत्तर भारतीय संगीत में घराना होता है, उसको घराने के नाम से जानते हैं, वैसे ही वहाँ पे कर्नाटक संगीत में उसको किस नाम से जानते हैं या उसका क्या नाम है? तो चार विकल्प देखते हैं कौन कौन से। पहला विकल्प है ग्रह, दूसरा है घर, तीसरा संप्रदाय, चौथा है स्कूल। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा, पहचान लिया होगा। तो इसका सही आंसर देखते हैं क्या है। तो इसका सही आंसर होगा संप्रदाय। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, भरत ने मूर्छना के प्रकार के भरत ने मूर्छना के प्रकार बताए हैं। भरत ने मूर्छना के कितने प्रकार बताए हैं या प्रकार बताए हैं? थोड़ा हो सकता है प्रिंट में थोड़ा मिस्टेक हो। तो चार विकल्प देखते हैं क्या है।
पहला है दोस्तों दो, दूसरा है सात, तीसरा है चार और चौथा है छः। तो कितने प्रकार बताएं दोस्तों, आपने पहचान लिया होगा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों चार। भरत ने मूर्छना के चार प्रकार बताए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। Symphony of season, symphony of season नामक वाद्य वृंद राग बहार पर आधारित के रचयिता का नाम बताइए इनमें से। पहला है नंदन श्रीमाली, दूसरा है विष्णुदास सिराली, तीसरा पंडित लालमणि मिश्र और चौथा है हरिश्चंद्र श्रीवास्तव। तो आपने चार विकल्प देख लिए हैं दोस्तों। तो इसमें से सही सही विकल्प ढूंढते हैं कौन सा है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा दूसरा ही, Vishnudas Sirali. Symphony of season नामक वाद्यवृंद जो राग बहार पर आधारित था उसके रचयिता विष्णुदास सिराली हैं। तो अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। संग, प्रश्न है, संगीत काव्य व चित्रकला में समान तत्व है। संगीत काव्य व चित्रकला में समान तत्व क्या है? पहला है लय, पहला जो विकल्प है वो है लय, दूसरा है गमक, तीसरा वाद्य संगति और चौथा है सरगम। तो आपने चार विकल्प देख लिए हैं और आपने पहचान लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर। इसका सही आंसर होगा पहला ही लय। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से दक्षिण भारतीय वाद्य नहीं है? निम्नलिखित जो चार विकल्प दिए गए हैं उनमें से दक्षिण वाद्य कौन सा नहीं है? पहला है घोटू वाद्यम, दूसरा है घटम, तीसरा है नादस्वरम और चौथा है रुद्रवीणा। तो दोस्तों आपने सही चारों विकल्प देखने के बाद सही आंसर ढूंढ लिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर चौथा ही है, रुद्रवीणा। अगला विकल्प देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न कुछ इस प्रकार है, भारतीय संगीत का उत्तर भारतीय व दक्षिण भारतीय धाराओं में विभाजन काल था, कौन से समय में इनका विभाजन हुआ? तो देखते हैं इनके विकल्प, चारों विकल्प। पहला है प्राचीन काल, दूसरा मध्यकाल, तीसरा वैदिक काल और चौथा है आधुनिक काल। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा और चारों में से पहचान लिया होगा। तो देखते हैं इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर दोस्तों दूसरा ही है, मध्यकाल। मध्यकाल के अंदर दो धाराओं में विभाजित हो गया।
अगला प्रश्न देखो दोस्तों, यही आ गया ना, मैं आपसे बोल ही रहा था नौबत में कितने वाद्यों का प्रयोग किया जाता था। मैं आपको पहले ही जब नौबत के बारे में सम, प्रश्न एक प्रश्न शुरुआत में ही आया था, उसी समय बताया था कि नौबत में कितने वाद्यों का प्रयोग हो किया जाता था। आपने ठीक से सुना होगा तो आप पहचान गए होंगे। पहला है, पहला जो विकल्प है वो पाँच, दूसरा है छः, तीसरा है सात और चौथा है नौ। तो दोस्तों आपने पहचान लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर, आप सही कर पाते हैं कि नहीं। पहले बताने के बाद तो डेफिनेटली आप सही कर ही देंगे। तो इसका सही आंसर होगा नौ। नौबत मतलब नौ वाद्य, नौ। आप इससे नौबत से ही याद रख सकते हैं, नौ जो नौ होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्न में से एक कार्ड का प्रकार नहीं है। इनमें से ऐसा कौन सा है जो कार्ड का प्रकार नहीं है? जो चार विकल्प हैं वो इस प्रकार से हैं। पहला विकल्प है मेजर कार्ड, दूसरा है ऑगमेंटेड कार्ड, तीसरा है डिमिनिश्ड कार्ड और चौथा है केंटाटा कार्ड। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा सही आंसर इसका क्या होगा, तो आप पहचान गए होंगे। देखते हैं इसका सही आंसर क्या होता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा चौथा ही, मेजर केंटाटा कार्ड। अगला प्रश्न दोस्तों, सुशीर वाद्य हेतु भारत रत्न से सम्मानित संगीतज्ञ हैं। ठीक से देखिए, पढ़िए थोड़ा सा, आप पहचान गए होंगे। सुशीर वाद्य से बाद जिस जो सुशीर वाद्य बजाते हैं ऐसे भारत रत्न से सम्मानित कलाकार निम्न चार विकल्पों में से कौन है? पहला विकल्प है बिस्मिल्लाह खान साहब, दूसरा है रविशंकर जी, तीसरा है भीमसेन जोशी और चौथा है शुभलक्ष्मी, जो एम एस शुभलक्ष्मी है इनका पूरा नाम। तो पहचान ही गए होंगे। देखते हैं चारों विकल्प। रविशंकर जी सितार बजाते हैं तो सुशीर वाद्य हो नहीं सकता। भीमसेन जी गाने वाले थे, वोकलिस्ट थे, तो ये भी नहीं है। तीसरा है शुभ एम एस शुभलक्ष्मी जी, तो ये भी एक अच्छी गायिका थी। तो आपने चारों विकल्प देखने के बाद मैंने वैसे ही आंसर बता दिया, तो इसका सही आंसर पहला ही होगा बिस्मिल्लाह खान साहब, जो सहनाई वादक थे। तो अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों।
आधुनिक संगीत शिक्षा में मानकीकृत योग्यता परीक्षणों को किसने आरंभ किया? आधुनिक संगीत शिक्षा में मानकीकृत योग्यता परीक्षणों को किसने प्रारंभ किया? चार विकल्प इसका इस प्रकार से, क्वाल वासर, दूसरा बेटले, तीसरा काल ई सिसोर और तीसरा पीटर डाइकेमा। तो दोस्तों आपने सही विकल्प चुन लिया होगा। देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा ही, काल ई सिसोर। अगला प्रश्न दोस्तों, भारतीय संगीत शिक्षा प्रणाली को कालक्रम अनुसार चयनित कीजिए। पहला है संस्थागत शिक्षा, दूसरा इंटरनेट व तकनीकी शिक्षा, तीसरा है घराना शिक्षा और चौथा है वैदिक शिक्षा। तो दोस्तों आप पहचान ही गए होंगे चारों विकल्प इस प्रकार से। पहले में है एक दो एक तीन चार दो, पहला विकल्प जो है। दूसरा विकल्प है दो चार एक तीन, तीसरा विकल्प है चार तीन एक दो और चौथा विकल्प है चार एक दो तीन। तो दोस्तों आपने सही विकल्प पहचान लिया होगा। चलो ये देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा चार तीन एक दो। चार मतलब सबसे पहले वैदिक काल या वैदिक शिक्षा थी, तो वैदिक काल था तो वैदिक शिक्षा थी। फिर उसके बाद तीसरा तीसरा विकल्प है घराना शिक्षा, उसके बाद घराना शिक्षा हुआ। फिर उसके बाद संस्थागत जो आ, मतलब कॉलेजों में स्कूलों में पढ़ाया जाने लगा वो था पहला। और उसके बाद इंटरनेट व तकनीकी जो अभी ये मानो कि आप 2000 के बाद ही प्रचार में आई है। होने को तो पहले भी थी लेकिन सबसे ज़्यादा प्रचार में 2000 बाद में जब से मोबाइल और इंटरनेट तकनीकी आई है उसके बाद इंटरनेट तकनीकी शिक्षा प्रारंभ हुई है। तो इस प्रकार से इसका तीसरा विकल्प सही होगा। अगला देखते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन सा बांसुरी का प्रकार नहीं है? निम्न में से जो चार विकल्प दिए हैं इनमें से कौन सा बांसुरी का प्रकार नहीं है? पहला है आड़ी बांसुरी, दूसरा है त्रिपुरा बांसुरी, तीसरा है दहीसर बांसुरी और चौथा है कर्नाटकीय बांसुरी। तो दोस्तों आपने सभी विकल्प देख लिए हैं। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा ही, दहीसर बांसुरी। दहीसर के नाम से कोई बांसुरी नहीं होती। तो अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला और अंतिम प्रश्न, आज के वीडियो का ये अंतिम प्रश्न है। अठारह सौ छियासी में प्रथम संगीत विद्यालय बड़ौदा के संस्थापक थे। अठारह सौ छियासी में, ध्यान से देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि हम जहाँ तक देखते हैं सुनते हैं कि भातखंडे जी और पलुस्कर जी ने मतलब गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना की और उसके बाद ही संगीत विद्यालय आए समाज के अंदर। हर एक इंसान को सीखने के लिए संगीत विद्यालय में शिक्षा ग्रहण करने का मौका मिला। लेकिन ये जो है, ये विकल्प, ये जो प्रश्न है, ये हमें और अच्छी जानकारी देगा। इसमें लिखा है, पहला जो प्रश्न है वो दे रखा है अठारह सौ छियासी में प्रथम संगीत विद्यालय, मतलब पहला संगीत विद्यालय बड़ौदा के संगीत विद्यालय जो बड़ौदा में है स्थापित हुआ। अठारह सौ छियासी में पहला, मतलब भारत का पहला संगीत विद्यालय कहाँ स्थापित हुआ था, ये भी प्रश्न हो सकता है आपका, आपके सामने कि अठारह सौ छियासी में प्रथम संगीत महाविद संगीत विद्यालय कहाँ पे स्थापित किया गया। तो भी आंसर सही आप, आप आराम से कर सकते हैं अगर इस प्रश्न को आपने ठीक से किया हो तो बड़ौदा के, बड़ौदा में। दूसरा ये भी हो सकता है कि बड़ौदा में पहला संगीत विद्यालय कब प्राप्त हुआ, कौन से सन में हुआ, तो वो भी हो सकता है अठारह सौ छियासी में। इसमें तीन चार प्रश्न निकल के आ रहे हैं दोस्तों और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा अच्छे से आप अपने हिसाब से लिख लीजिए। पहला प्रश्न तो यही बनता है कि अठारह सौ छियासी में प्रथम संगीत विद्यालय कहाँ पे या कौन से शहर में स्थापित किया गया। दूसरा प्रश्न ये बन सकता है कि प्रथम संगीत विद्यालय बड़ौदा के अंदर कौन से सन में स्थापित किया गया। और तीसरा प्रश्न आप लोगों के सामने है ही कि अठारह सौ छियासी में प्रथम संगीत विद्यालय बड़ौदा के संस्थापक कौन थे, जिनमें चार विकल्प इस प्रकार से हैं। पहला है स्वर्गीय अब्दुल करीम खां, दूसरा है पंडित भास्कर बुआ बखले, तीसरा है उस्ताद मौला बख्श और चौथा है आचार्य बृहस्पति। तो दोस्तों आपने चारों विकल्प देख लिए हैं, ठीक से समझ लिए होंगे उम्मीद करता हूँ, और आपने सही आंसर भी चुन लिया होगा। तो देखते हैं सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर दो, दोस्तों तीसरा विकल्प उस्ताद मौला बख्श जी के द्वारा स्थापित किया गया था। तो दोस्तों ये थे आज के पचास प्रश्न, और दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होगा और आपको अच्छा लगा होगा। अगर फिर भी कोई कमी रही हो या आपको लगता है कि ये इसमें ऐसा नहीं होना चाहिए, कल जैसे मेरे एक व्यूवर्स ने आ, मुझे बताया कि आवाज़ थोड़ी कम आ रही है, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अब वो आपकी जो शिकायत थी वो दूर हो गई होगी। तो मैं ऐसे ही चाहता हूँ कि आप लोग मेरी कमियाँ मुझे बताएं ताकि मैं उसको ठीक करके आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी अच्छी सामग्री आपको दे सकूं, मैं भी तैयार कर सकूं और आप लोगों के लिए भी ला सकूं।
दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा लें ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। कल फिर एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। धन्यवाद दोस्तों।